दोस्तों कैसे हो? आशा करता हूँ आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आप देखना शुरू कर चुके हैं बफेलो लाइफ। यह है ब्लैक बफेलो। यह है पानी में नहाने जा रही है। यह है काली भैंस, बहुत ही प्यारी लग रही है। ये देखो दोस्तों, ये देखो, ये ये पानी में गर्मी में बहुत ही प्यार से नहाती हैं, बहुत ही अच्छी लग रही है। देखो दोस्तों, ये देखो पानी में बहुत पानी है, उसमें जाके ये तैरती हैं। देखो भैंस तैरती भी हैं, बहुत ही प्यारी लग रही है, बहुत ही खूबसूरत एनिमल लाइफ। काली भैंस, ये है प्राकृतिक दृश्य, नेचुरल ब्यूटी, एनिमल लाइफ। देखो दोस्तों पानी में पानी में कैसे ये तैरती हैं, कितनी प्यारी लग रही हैं, कितनी खूबसूरत। देखो कितना कितना भारी शरीर लेकर ये पानी में तैरती हैं। देखो ये कितनी प्यारी लग रही है, कितनी खूबसूरत। ये है प्रकृति की कुदरत के बनाए हुए नज़ारे। कुदरत ने क्या क्या बनाए हुए दोस्तों, देखो कितने अच्छे लग रहे हैं। ये भैंस कितने आराम से, देखो कितनी प्यारी लग रही है, ब्यूटीफुल एनिमल। देखो ये ये बाहर निकल रही हैं। ये देखो ये कितनी अच्छी लग रही हैं। पानी में नहाते हुए भैंस की ज़िंदगी। देखो पानी नहा रही हैं और पानी पी रही हैं। देखो दोस्तों कितनी खूबसूरत लग रही हैं। ये देखो दोस्तों, ये छोटे से बच्चे, छोटे छोटे भी हैं। ये, ये देखो ये कितना गहरा है पानी दोस्तों, इसी पानी में नहाती रहती हैं। ये बहुत अच्छी लग रही हैं, बहुत ही खूबसूरत एनिमल लाइफ ये है। दोस्तों प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा दोस्तों, आपको बहुत अच्छा लगेगा। देखो दोस्तों भैंस कैसे पानी में पूरा डूब गई है, डूब कर नहा रही हैं, गर्मी में पानी का आनंद ले रही हैं। पानी में नहाते हुए भैंस की ज़िंदगी। पानी में नहाती हैं भैंसें तो दोस्तों इनकी शरीर ठंडी रहती है और दूध भी बहुत देती हैं दोस्तों, क्योंकि इनके शरीर के अंदर पानी की कमी नहीं होती और ये पानी में बहुत देर तक रहती हैं दोस्तों। एक एक दो दो घंटा, तीन तीन घंटा पानी में रहती हैं। पानी में रहने से इनके शरीर में एकदम ताजगी बनी रहती है। और देखो दोस्तों कैसे पूरी शरीर इनकी पानी में डूब गई है और इनकी शरीर सिर्फ इनकी सर दिख रहा है। और देखो छोटा सा बच्चा, देखो छोटा सा बच्चा वो भी नहा रहा है और आराम से नहाती हैं, साफ अपने शरीर को एकदम साफ कर लेती हैं। बहुत ही प्यारी लग रही हैं दोस्तों। ये है जानवर, एनिमल्स। इनकी भी दोस्तों अपनी सूझबूझ होती है, इनको भी समझ होता है कहाँ नहाना है, क्या करना है। देखो पानी में कैसे कितना अच्छा लग रहा है, हाँ, और बहुत ही प्यारी लग रही है, बहुत ही खूबसूरत। ये है ब्यूटीफुल लाइफ, प्राकृतिक दृश्य। देखो दोस्तों, कान से कान हिला रही हैं दोस्तों। दोस्तों आशा करता हूँ आपको बहुत अच्छी लगी होंगी ये, और वीडियो को शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे आपको मैं किसी तरह की नेचुरल वीडियो अपलोड करूं तो दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा, आपके पास मैसेज पहुंच जाएगा। प्लीज़ दोस्तों कमेंट ज़रूर कीजिएगा, आपको ये भैंसों की ज़िंदगी कैसी लगी, काली भैंसों की ज़िंदगी। देखो दोस्तों कितनी अच्छी लग रही। और दोस्तों इसके इसके तालाब के किनारे चारों साइड देखो ये दोस्तों, ये ये बोलता है एक बहुत बड़ी घास होती है दोस्तों। ये देखो आपको कैसा लग रहा है। देखो ये जलकुंभी भी है और एक लंबे लंबे होते हैं, राम बाण बोलते हैं इसको, राम बाण। ये बहुत बड़े बड़े होते हैं दोस्तों और ये जल्दी ख़त्म नहीं होता। ये देखो ये ये राम बाण है और वो साथ में जलकुंभी पानी के किनारे, और साथ में ये देखो ये भैंसें नहाती हुई मनमोहक दृश्य। दोस्तों प्लीज़ आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा, आपका कमेंट देखकर हमको बहुत अच्छा लगता है। आपके कमेंट पढ़ता हूँ, बहुत ही प्यारा प्यारा कमेंट आप करते हैं। यह है प्राकृतिक दृश्य, कुदरत के बनाए हुए नज़ारे दोस्तों। ये देखो भैंस पानी में नहाती हुई। ये जानवर दोस्तों बहुत समझदार होते हैं दोस्तों, बहुत ही अच्छे होते हैं। और ये है कुदरत के बनाए हुए, ये इनसे हमको बहुत कुछ फ़ायदा मिलता है इंसानों को। दूध भी देती हैं दोस्तों, इनके दूध से बहुत कुछ बनता है दोस्तों। मिठाइयाँ, पनीर, मट्ठा, छाछ, लस्सी, खोआ, हर तरह की इन्हीं के दूध से बनता है दोस्तों। तो दो कुदरत ने देखो इंसान के लिए क्या-क्या बनाया हुआ है दोस्तों। हाँ, और देखो कितना अच्छा लग रहा है पानी में, पानी में तैरते हुए भैंसों की ज़िंदगी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आपने, आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद, आपने इतना कीमती समय निकालकर हमारे इस काली भैंस बफेलो लाइफ को देखा। आशा करता हूँ आपको बहुत अच्छा लगा होगा दोस्तों। आपका दिल से धन्यवाद। जहाँ भी रहें स्वस्थ रहें दोस्तों और खुश रहें। बहुत ही अच्छा लगा दोस्तों। हमको जो वीडियो अच्छी लगती है दोस्तों, नेचुरल वीडियो, प्राकृतिक दृश्य हम आपको दिखाते हैं दोस्तों। प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा आपको ये काली भैंस बफेलो लाइफ कैसी लगी। यह है कुदरत के बनाए हुए नज़ारे। देखो कितनी है दोस्तों भैंसें, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ भैंसें हैं दोस्तों पानी में, मगर दिख नहीं रही हैं। जब जा रही तो आपने देखा होगा।
ओके दोस्तों, thank you दोस्तों, दिल से धन्यवाद आपको। फिर मिलते हैं किसी और एनिमल्स लाइफ या फ्लावर्स वीडियो या बर्ड वीडियो में, चिड़ियों की ज़िंदगी दोस्तों। हमारे चैनल से जुड़े रहिए दोस्तों, आपको तरह तरह की प्राकृतिक दृश्य, नेचुरल ब्यूटी देखने को मिलेगा। तरह तरह के जानवरों की छोटी छोटी एक्टिविटी दोस्तों, जिसको देखकर आपको बहुत अच्छा लगेगा। और देखो दोस्तों, ये दोस्तों अब ये भैंसें बाहर निकल रही हैं, बहुत ही प्यारी लग रही हैं। देखो ये, अब ये देखो एक एक करके, देखो छोटा सा बच्चा, ये देखो सब निकल रही हैं दोस्तों। कितनी अच्छी लग रही हैं, कितनी खूबसूरत, कितना मनमोहक दृश्य है। ये है प्राकृतिक दृश्य, कुदरत के नज़ारे दोस्तों, जो कि देखने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। देखो ये भैंसें पानी से निकलती हुई नहा कर निकल गई दोस्तों। और देखो ये भैंस इसको खा भी रही थी, देखो वो खा रही है। ये देखो ये, ये। प्लीज़ दोस्तों कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you दोस्तों, दिल से धन्यवाद आपका। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में। ओके दोस्तों, बाय बाय दोस्तों, thank you. आप जहाँ भी रहें खुश रहें दोस्तों।